नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखी हुई एक कहानी, laanchhan. अगर संसार में ऐसा प्राणी होता जिसकी आंखें लोगों के हृदयों के भीतर घुस सकती, तो ऐसे बहुत कम स्त्री पुरुष होंगे जो उसके सामने सीधी आंखें करके ताक सकते। महिला आश्रम की जुगनूबाई के विषय में लोगों की धारणा कुछ ऐसी ही हो गई थी। वह बेपढ़ी लिखी गरीब बूढ़ी औरत थी, देखने में बड़ी सरल, बड़ी हंसमुख, लेकिन जैसे किसी चतुर प्रूफ रीडर की निगाह गलतियों पर ही जा पड़ती है, उसी तरह उसकी आंखें भी बुराइयों पर ही पहुंच जाती थीं। शहर में ऐसी कोई महिला न थी जिसके विषय में दो चार लुकी छिपी बातें उसे न मालूम हों। उसका ठिगना स्थूल शरीर, सिर के खिचड़ी बाल, गोल मुंह, फूले फूले गाल, छोटी छोटी आंखें उसके स्वभाव की प्रखरता और तेजी पर पर्दा सा डाले रहती थीं। लेकिन जब वह किसी की कुत्सा करने लगती तो उसकी आकृति कठोर हो जाती, आंखें फैल जाती और कंठ स्वर कर्कश हो जाता। उसकी चाल में बिल्लियों का सा संयम था। दबे पांव धीरे धीरे चलती पर शिकार की आहट पाते ही जस्त मारने को तैयार हो जाती थी। उसका काम था महिला आश्रम में महिलाओं की सेवा टहल करना, पर महिलाएं उसकी सूरत से कांपती थीं। उसका आतंक था कि ज्यों ही वह कमरे में कदम रखती, ओठों पर खेलती हुई हंसी जैसे रो पड़ती थी, चहकने वाली आवाजें जैसे बुझ जाती थीं, मानो उनके मुख पर लोगों को अपने पिछले रहस्य अंकित नजर आते हों। पिछले रहस्य? कौन है जो अपने अतीत को किसी भयंकर जंतु के समान कटघरों में बंद करके न रखना चाहता हो? धनियों को चोरों के भय से निद्रा नहीं आती, मानियों को उसी भांति मान की रक्षा करनी पड़ती है। वह जंतु जो पहले कीट के समान अल्पाकार रहा होगा, दिनों के साथ दीर्घ और सबल होता जाता है। यहाँ तक हम उसकी याद ही से कांप उठते हैं और अपने ही कारनामों की बात होती तो अधिकांश देवियां जुगनू को दुत्कारती। पर यहाँ तो मैके और ससुराल, ननियाल, ददियाल, फुफेयाल और मौसियाल चारों ओर की रक्षा करनी थी, और जिस किले में इतने द्वार हों उसकी रक्षा कौन कर सकता है? वहां तो हमला करने वाले के समान मस्तक झुकाने में ही कुशल है। जुगनू के दिल में हजारों मुर्दे गड़े पड़े हैं और वह जरूरत पड़ने पर उन्हें उखाड़ दिया करती थी। जहां किसी महिला ने दून की ली या शान दिखाई, वहां जुगनू की त्योरियां बदली। उसकी एक कड़ी निगाह अच्छे अच्छों को दहला देती थी। मगर यह बात न थी कि स्त्रियां उससे घृणा करती हों, नहीं, सभी बड़े चाव से उससे मिलती और उसका आदर सत्कार करती। अपने पड़ोसियों की निंदा सनातन से मनुष्य के लिए मनोरंजन का विषय रही है और जुगनू के पास इसका काफी सामान था।
नगर में इंदुमती महिला पाठशाला नाम का एक लड़कियों का हाई स्कूल था। हाल में मिस खुर्शेद उसकी हेड मिस्ट्रेस होकर आई थीं। शहर में महिलाओं का दूसरा क्लब न था। मिस खुर्शेद एक दिन आश्रम में आई। ऐसी ऊँचे दर्जे की शिक्षा पाई हुई आश्रम में कोई देवी न थी। उनकी बड़ी आवभगत हुई। पहले ही दिन मालूम हो गया, मिस खुर्शेद के आने से आश्रम में एक नए जीवन का संचार होगा। कुछ इस तरह दिल खोलकर हरेक से मिली, कुछ ऐसी दिलचस्प बातें की कि सभी देवियाँ मुग्ध हो गईं। गाने में चतुर थीं, व्याख्यान भी खूब देती थीं और अभिनय कला में तो उन्होंने लंदन में नाम कमा लिया था। ऐसी सर्वगुण संपन्न देवी का आना आश्रम का सौभाग्य था। गुलाबी गोरा रंग, कोमल गाल, मधभरी आँखें, नए फ़ैशन के कटे हुए केश एक एक अंग सांचे में ढला हुआ। मादकता की इससे अच्छी प्रतिमा न बन सकती थी। चलते समय मिस खुर्शेद ने मिसेज टंडन को, जो आश्रम की प्रधान थीं, एकांत में बुलाकर पूछा, वह बुढ़िया कौन है? जुगनू कई बार कमरे में आकर मिस खुर्शेद को अन्वेषण की आँखों से देख चुकी थी। मानो कोई शहस बार किसी नई घोड़ी को देख रहा हो। मिसेज टंडन ने मुस्कुराकर कहा, यहाँ ऊपर का काम करने के लिए नौकर है, कोई काम हो तो बुलाऊं? मिस खुर्शेद ने धन्यवाद देकर कहा, जी नहीं, कोई विशेष काम नहीं है। मुझे चालबाज मालूम होती है। यह भी देख रही हूँ कि वह सेविका नहीं, स्वामिनी है। मिसेज टंडन को जुगनू से जलन तो थी ही। इनके वैधव्य को लांछित करने के लिए वह उन्हें सदा सुहागिन कहा करती थी। मिस खुर्शेद से उसकी जितनी बुराई हो सकी वह की और उससे सचेत रहने का आदेश दिया। मिस खुर्शेद ने गंभीर होकर कहा, तब तो भयंकर स्त्री है। तभी सब देवियाँ इससे कांपती हैं। आप इसे निकाल क्यों नहीं देती? ऐसी चुड़ैल को एक दिन न रखना चाहिए। मिसेज टंडन ने अपनी मजबूरी बताई। निकाल कैसे दूँ? ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। हमारा भाग्य उसकी मुट्ठी में है। आपको दो चार दिन में उसके जौहर खुलेंगे तो देखना। मैं तो डरती हूँ कहीं आप भी उसके पंजे में ना फंस जाएँ। उसके सामने भूल कर भी किसी पुरुष से बातें ना कीजिएगा। इसके गोयंदे न जाने कहाँ कहाँ लगे हुए हैं। नौकर से मिलकर भेद यह ले, डाकिए से मिलकर चिट्ठियाँ यह देखे, लड़कों को फुसलाकर घर का हाल यह पूछे। इस राण को खुफिया पुलिस में जाना चाहिए था। यहाँ न जाने आकर क्यों मरी ये? मिस खुर्शेद चिंतित हो गई, मानो इस समस्या को हल करने की फ़िक्र में हो। एक क्षण बाद बोली अच्छा मैं इसे ठीक करूँगी, अगर ना निकाल दूँ तो कहना।
मिसेज टंडन, निकाल देने से ही क्या होगा? उसकी जबान तो बंद न होगी, तब तो वह और भी निडर होकर कीचड़ फेंकेगी। मिस खुर्शीद ने निश्चिंत स्वर में कहा, मैं उसकी जबान भी बंद कर दूँगी बहन, आप देख लीजिएगा। टके की औरत यहाँ बादशाहत कर रही है, मैं यह बर्दाश्त नहीं कर सकती। वह चली गई तो मिसेज टंडन ने जुगनू को बुलाकर कहा, इस नई मिस साहब को देख, यहाँ प्रिंसिपल हैं। जुगनू ने द्वेष भरे स्वर में कहा, आप देखें, मैं ऐसी सैकड़ों छोकरियाँ देख चुकी हूँ। आँखों का पानी तो जैसे मर गया हो। मिसेज टंडन धीरे से बोली, तुम्हें कच्चा ही खा जाएँगी, उनसे डरती रहना। कह गई हैं मैं इसे ठीक करके छोड़ूँगी। मैंने सोचा तुम्हें चेता दूँ, ऐसा न हो उसके सामने कुछ ऐसी वैसी बातें कह बैठो। जुगनू ने मानो तलवार खींचकर कहा, मुझे चेताने का काम नहीं, उन्हें चेता दीजिएगा। यहाँ का आना न बंद कर दूँ तो अपने बाप की नहीं। वह घूमकर दुनिया देख आई हैं तो यहाँ घर बैठे दुनिया देख चुकी हूँ। मिसेज टंडन ने पीठ ठोंकी, मैंने समझा दिया भाई, आगे तुम जानो तुम्हारा काम जाने। जुगनू, आप चुपचाप देखती जाइए, कैसा तिगड़ी का नाच नचाती हूँ। इसने अब तक ब्याह क्यों नहीं किया? उम्र तो तीस के लगभग होगी। मिसेज टंडन ने रद्दा जमाया, कहती है मैं शादी नहीं करना चाहती, किसी पुरुष के हाथ क्यों अपनी आजादी बेचूं? जुगनू ने आँखें नचाकर कहा, कोई पूछता ही ना होगा, ऐसी बहुत सी कुआरियाँ देख चुकी हूँ, सत्तर चूहे खाकर बिल्ली चली हज को। और कई लौंडियाँ आ गई और बात का सिलसिला बंद हो गया। दूसरे दिन सवेरे जुगनू मिस खुर्शीद के बंगले पर पहुँची। मिस खुर्शीद हवा खाने गई हुई थी। खानसामा ने पूछा, कहाँ से आती हो? जुगनू, यहीं रहती हूँ बेटा, मैम साहब कहाँ से आई हैं? तुम तो इनके पुराने नौकर होंगे। खानसामा, नागपुर से आई हैं, मेरा घर भी वहीं है, दस साल से इनके साथ हूँ। जुगनू, किसी ऊँचे खानदान की होंगी, वह तो रंग ढंग से ही मालूम होता है। खानसामा, खानदान तो कुछ ऐसा ऊँचा नहीं, हाँ तकदीर की अच्छी हैं। इनकी माँ अभी तक मिशन में तीस रुपए पाती हैं। यह पढ़ने में तेज थी, वजीफा मिल गया, बिलायत चली गई, बस तकदीर खुल गई। अब तो अपनी माँ को बुलाने वाली हैं, लेकिन वह बुढ़िया शायद ही आए। यह गिरजे बिरजे नहीं जाती, इससे दोनों में पटती नहीं। जुगनू, मिजाज की तेज मालूम होती हैं। खानसामा, नहीं यों तो बहुत नेक हैं, गिरजे नहीं जाती। तुम क्या नौकरी की तलाश में हो? करना चाहो तो कर लो, एक आया रखना चाहती हैं। नहीं बेटा, मैं अब क्या नौकरी करूँगी। इस बंगले में पहले जो मैम साहब रहती थी वह मुझ पर बड़ी निगाह रखती थी। मैंने समझा चलूं नई मैम साहब का आशीर्वाद ले लूँ।
खानसामा, यह आशीर्वाद देने वाली मैम साहब नहीं है, ऐसों से तो बहुत चिढ़ती हैं। कोई मंगता आया और उसे डांट बताई, कहती हैं बिना काम किए किसी को ज़िंदा रहने का हक नहीं है, भला चाहती हो तो चुपके से राह लो। जुगनू, तो यह कहो इनका कोई धर्म करम नहीं, फिर भला गरीबों पर क्यों दया करने लगी? जुगनू को अपनी दीवार खड़ी करने के लिए काफ़ी सामान मिल गया। नीच खानदान की है, माँ से नहीं पटती, धर्म से विमुख है। पहले धावे में इतनी सफलता कुछ कम न थी। चलते चलते खानसामा से इतना और पूछा, इनके साहब क्या करते हैं? खानसामा ने मुस्कराकर कहा, इनकी तो अभी शादी ही नहीं हुई, साहब कहाँ से होंगे? जुगनू ने बनावटी आश्चर्य से कहा, अरे अब तक ब्याह नहीं हुआ, हमारे यहाँ तो दुनिया हंसने लगे। खानसामा, अपना अपना रिवाज है, इनके यहाँ तो कितनी ही औरतें उम्र भर ब्याह नहीं करती। जुगनू ने मार्मिक भाव से कहा, ऐसी कुंवारियों को मैं बहुत देख चुकी, हमारी बिरादरी में कोई इस तनो रहे तो थोड़ी थोड़ी हो जाए, मुदा इनके यहाँ जो जी में आए करो, कोई नहीं पूछता। इतने में मिस खुर्शीद आ पहुँची। गुलाबी जाड़ा पड़ने लगा था। मिस साहब साड़ी के ऊपर ओवरकोट पहने हुए थी। एक हाथ में छतरी थी, दूसरे में छोटे कुत्ते की जंजीर। प्रभात की शीतल वायु में व्यायाम ने कपोलों को ताज़ा और सुर्ख कर दिया था। जुगनू ने झुककर सलाम किया, पर उन्होंने उसे देखकर भी न देखा। अंदर जाते ही खानसामा को बुलाकर पूछा, यह औरत क्या करने आई है? खानसामा ने जूते का फीता खोलते हुए कहा, भिखारिन है हुजूर, पर औरत समझदार है। मैंने कहा, यहाँ नौकरी करेगी? तो राज़ी नहीं हुई। पूछने लगी, इनके साहब क्या करते हैं? जब मैंने बता दिया तो इसे बड़ा ताज्जुब हुआ। और होना ही चाहिए, हिंदुओं में तो दुधमेहे बालकों तक का विवाह हो जाता है। खुर्शीद ने जाँच की, और क्या कहती थी? और तो कोई बात नहीं हुजूर। अच्छा उसे मेरे पास भेज दो। जुगनू ने ज्यों ही कमरे में कदम रखा, मिस खुर्शीद ने कुर्सी से उठकर स्वागत किया। आइए माँ जी, मैं जरा सैर करने चली गई थी। आपके आश्रम में तो सब कुशल हैं। जुगनू एक कुर्सी का तकिया पकड़कर खड़ी खड़ी बोली, कुशल है मिस साहब। मैंने कहा, आपको आशीर्वाद दे आऊँ। मैं आपकी चेरी हूँ, जब कोई काम पड़े मुझे याद कीजिएगा। यहाँ अकेले तो हुजूर को अच्छा न लगता होगा। मिस खुर्शीद, मुझे अपने स्कूल की लड़कियों के साथ बड़ा आनंद मिलता है, वह सब मेरी ही लड़कियाँ हैं। जुगनू ने मातृभाव से सिर हिलाकर कहा, यह ठीक है मिस साहब, पर अपना अपना ही है, दूसरा अपना हो जाए तो अपनों के लिए कोई क्यों रोए। सहसा एक सुंदर सजीला युवक रेशमी सूट धारण किए जूते चरमर करता हुआ अंदर आया। मिस खुर्शीद ने इस तरह दौड़कर प्रेम से उसका अभिवादन किया, मानो जामे में फूली न समाती हूँ। जुगनू उसे देखकर कोने में दुबक गई। खुर्शीद ने युवक से गले मिलकर कहा, प्यारे, मैं कब से तुम्हारी राह देख रही हूँ? जुगनू से, माँ जी आप जाएँ, फिर कभी आना। यह हमारे परम मित्र विलियम किंग हैं। हम और यह बहुत दिनों तक साथ साथ पड़े हैं। जुगनू चुपके से निकलकर बाहर आई। खानसामा खड़ा था, पूछा, यह लौंडा कौन है? खानसामा ने सिर हिलाया, मैंने इसे आज ही देखा है। शायद अब कुमारपन से जी उबा। अच्छा तरहदार जवान है। जुगनू, दोनों इस तरह टूटकर गले मिले हैं कि मैं तो लज्जा से मारे गड़ गई। ऐसा चूमा चाटी तो जोरू खसम में नहीं होती। दोनों लिपट गए। लौंडा तो मुझे देखकर कुछ झिझकता था, पर तुम्हारी मिस साहब तो जैसे मतवाली हो गई थी। खान सामा ने मानो अमंगल के आभास से कहा, मुझे तो कुछ बेढब मामला नज़र आता है। जुगनू तो यहाँ से सीधे मिसेस टंडन के घर पहुँची। इधर मिस खुर्शीद और युवक में बातें होने लगीं। मिस खुर्शीद ने कह कहा मारकर कहा, तुमने अपना पार्ट खूब खेला लीला, बुढ़िया सचमुच चौंधिया गई। लीला, मैं तो डर रही थी कहीं बुढ़िया भाप न जाए। मिस खुर्शीद, मुझे विश्वास था वह आज ज़रूर आएगी। मैंने दूर ही से उसे बरामदे में देखा और तुम्हें सूचना दी। आज आश्रम में बड़े मज़े रहेंगे। जी चाहता है महिलाओं की कन्फुसियाँ सुनती। देख लेना, सभी उसकी बातों पर विश्वास करेंगी। लीला, तुम भी तो जानबूझकर दलदल में पाँव रख रही हो। मिस खुर्शीद, मुझे अभिनय में मज़ा आता है, दिल लगी रहेगी। बुढ़िया ने बड़ा जुल्म कर रखा है, जरा उसे सबक देना चाहती हूँ। कल तुम इसी वक्त इसी ठाट से फिर आ जाना। बुढ़िया कल फिर आएगी, उसके पेट में पानी हजम नहीं होगा। नहीं, ऐसा क्यों? जिस वक्त वह आएगी मैं तुम्हें खबर कर दूँगी। बस तुम छैला बनी पहुँच जाना। आश्रम में उस दिन जुगनू को दम मारने की फुर्सत न मिली। उसने सारा वृतांत मिसेस टंडन से कहा। मिसेस टंडन दौड़ी हुई आश्रम पहुँची और अन्य महिलाओं को देखकर खबर सुनाई। जुगनू उसकी तस्दीक करने के लिए बुलाई गई। जो महिला आती वह जुगनू के मुँह से यह कथा सुनती। हर एक रिहर्सल में कुछ न कुछ रंग और चढ़ जाता। यहाँ तक कि दोपहर होते होते सारे शहर के सभ्य समाज में वह खबर गूंज उठी। एक देवी ने पूछा, ये युवक है कौन? मिसेस टंडन, सुना तो उनके साथ पड़ा हुआ है, दोनों में पहले से कुछ बातचीत रही होगी। वही तो मैं कहती थी कि इतनी उम्र हो गई, यह कुंवारी कैसे बैठी है? अब खुली कलई। जुगनू, और कुछ हो न हो, जबान तो बांका था। टंडन, यह हमारी विद्वान बहनों का हाल है। जुगनू, मैं तो उसकी सूरत देखते ही ताड़ गई थी, धूप में बाल सफ़ेद नहीं किए हैं। टंडन, कल फिर जाना। जुगनू, कल नहीं, मैं आज रात ही को जाऊँगी, लेकिन रात को जाने के लिए कोई बहाना ज़रूरी था। मिसेस टंडन ने आश्रम के लिए एक किताब मंगवा भेजी। रात को नौ बजे जुगनू मिस खुर्शीद के बंगले पर जा पहुँची। संयोग से लीलावती उस वक्त मौजूद थी। बोली, बुढ़िया तो बेतरह पीछे पड़ गई। मिस खुर्शीद, मैंने तुमसे कहा था उसके पेट में पानी न पचेगा, तुम जाकर रूप भर आओ, तब तक मैं बातों में लगाती हूँ। शराबियों की तरह अंट संट बकना शुरू करना, मुझे भगा ले जाने का प्रस्ताव भी करना, बस यूँ बन जाना जैसे अपने होश में नहीं हो। लीला मिशन में डॉक्टर थी, उसका बंगला भी पास ही था। वह चली गई तो मिस खुर्शीद ने जुगनू को बुलाया। जुगनू ने एक पुर्जा उसको देकर कहा, मिसेस टंडन ने एक किताब मांगी है, मुझे आने में देर हो गई, मैं इस वक्त आपको कष्ट न देती, पर सवेरे ही वह मुझसे मांगेंगी। हज़ारों रुपए महीने की आमदनी है मिस साहब, मगर एक एक कौड़ी दांत से पकड़ती हैं। इनके द्वारे पर भिखारी को भीख तक नहीं मिलती। मिस खुर्शीद ने पुर्जा देखकर कहा, इस वक्त तो यह किताब नहीं मिल सकती, सुबह ले जाना। तुमसे कुछ बातें करनी है, बैठो, मैं अभी आती हूँ। वह पर्दा उठाकर पीछे के कमरे में चली गई और वहाँ से कोई पंद्रह मिनट में एक सुंदर रेशमी साड़ी पहने इत्र में बसी हुई मुँह पर पाउडर लगाए निकली। जुगनू ने उसे आँखें फाड़ कर देखा। ओहो, यह श्रृंगार! शायद इस समय वह लौंडा आने वाला होगा, तभी यह तैयारियाँ हैं। नहीं, सोने के समय कुआरियों को बनाव श्रृंगार की क्या ज़रूरत? जुगनू की नीति में स्त्रियों के श्रृंगार का केवल एक उद्देश्य था, पति को लुभाना। इसलिए सुहागिनों के सिवा श्रृंगार और सभी के लिए वर्जित था। अभी खुर्शीद कुर्सी पर बैठने भी न पाई थी कि जूतों का चरमर सुनाई दिया और एक क्षण में विलियम किंग ने कमरे में कदम रखा। उसकी आँखें चढ़ी हुई मालूम होती थीं और कपड़ों से शराब की गंध आ रही थी। उसने बेधड़क मिस खुर्शीद को छाती से लगा लिया और बार बार उसके कपोलों के चुम्बन लेने लगा। मिस खुर्शीद ने अपने को उसके कर पास से छुड़ाने की चेष्टा करके कहा, चलो हटो, शराब पी कर आए हो। किंग ने उसे और चिमटा कर कहा, आज तुम्हें भी पिलाऊँगा प्रिय, तुमको पीना होगा, फिर हम दोनों लिपट कर सोएँगे। नशे में प्रेम कितना सजीव हो जाता है, इसकी परीक्षा कर लो।
मिस खुर्शीद ने इस तरह जुगनू की उपस्थिति का उसे संकेत किया कि जुगनू पर नज़र पड़ जाए, पर किंग नशे में मस्त था। जुगनू की तरफ़ देखा ही नहीं। मिस खुर्शीद ने रोष के साथ अपने को अलग करके कहा, तुम इस वक्त आपे में नहीं हो। इतने उतावले क्यों हुए जाते हो? क्या मैं कहीं भागी जा रही हूँ? किंग, इतने दिनों से चोरों की तरह आया हूँ। आज से मैं खुले खजाने आऊँगा। खुर्शीद, तुम तो पागल हो रहे हो। देखते नहीं हो कमरे में कौन बैठा हुआ है? किंग ने हकबकाकर जुगनू की तरफ़ देखा और झिझक कर बोला, यह बुढ़िया यहाँ कब आई? तू यहाँ क्यों आई बुढ़ी? शैतान की बच्ची? यहाँ भेद लेने आती है, हमको बदनाम करना चाहती है। मैं तेरा गला घोंट दूँगा। ठहर, भागती कहाँ है? मैं तुझे ज़िंदा ना छोड़ूँगा। जुगनू बिल्ली की तरह कमरे से निकली और सिर पर पाँव रखकर भागी। उधर कमरे से कहे कहे उठ उठकर छत को हिलाने लगी। जुगनू उसी वक्त मिसेस टंडन के घर पहुँची। उसके पेट में बुलबुले उठ रहे थे, पर मिसेस टंडन सो गई थी। वहाँ से निराश होकर उसने कई दूसरे घरों की कुंडी खटखटाई, पर कोई द्वार न खुला और दुखिया को सारी रात इसी तरह काटनी पड़ी। मानो कोई रोता हुआ बच्चा गोद में हो। प्रातःकाल वह आश्रम में जा कूदी। कोई आधा घंटे में मिसेस टंडन भी आई। उन्हें देखकर उसने मुँह फेर लिया। मिसेस टंडन ने पूछा, रात क्या तुम मेरे घर आई थी? इस वक्त मुझसे महाराज ने कहा। जुगनू ने विरक्त भाव से कहा, प्यासा ही तो कुएँ के पास जाता है, कुआँ थोड़े ही प्यासे के पास आता है। मुझे आग में झोंक कर आप दूर हट गईं। भगवान ने मेरी रक्षा की, नहीं कल जान ही चली गई थी। मिसेस टंडन ने उत्सुकता से कहा, क्या हुआ, क्या कुछ कहो तो? मुझे तुमने जगह क्यों नहीं लिया? तुम तो जानती हो मेरी आदत जल्दी सो जाने की है। महाराज ने घर में घुसने ही न दिया, जगह कैसे लेती? आपको इतना तो सोचना चाहिए था कि वह वहाँ गई है तो आती होगी, घड़ी भर बाद ही सोती तो क्या बिगड़ जाता, पर आपको किसी की क्या परवाह? तो क्या हुआ? मिस खुर्शीद मारने दौड़ी? वह नहीं मारने दौड़ी, उनका वह खसम है, वह मारने दौड़ा। लाल आँखें निकाले आया और मुझसे कहा, निकल जा। जब तक मैं निकलूं तब तक हंटर खींचकर दौड़ ही तो पड़ा। मैं सिर पर पाँव रखकर न भागती तो चमड़ी उधेड़ देता। और वह राण बैठी तमाशा देखती रही। दोनों में पहले से सधी बदी थी। ऐसी कुलटाओं का मुँह देखना पाप है। बेसबा भी इतनी निर्लज्ज न होगी। जरा देर में और देवियाँ आ पहुँची। यह वृतांत सुनने के लिए सभी उत्सुक हो रही थीं। जुगनू की कैंची अब विश्रांत रूप से चलती रही। महिलाओं को इस वृतांत में इतना आनंद आ रहा था कि कुछ न पूछो। एक एक बात को खोद खोद कर पूछती थी। घर के काम धंधे भूल गए, खाने पीने की सुध भी न रही और एक बार सुनकर उनकी तृप्ति न होती थी। बार बार वही कथा नए आनंद के साथ सुनती थी। मिसेस टंडन ने अंत में कहा, हमें आश्रम में ऐसी महिलाओं को लाना अनुचित है। आप लोग इस प्रश्न पर विचार करें। मिसेस पांड्या ने समर्थन किया। हम आश्रम को आदर्श से गिराना नहीं चाहते। मैं तो कहती हूँ, ऐसी औरत किसी संस्था की प्रिंसिपल बनने की योग्य नहीं। मिसेस बांगना ने फरमाया, जुगनू बाई ने ठीक कहा था, ऐसी औरत का मुँह देखना भी पाप है। उसे साफ़ कहना चाहिए, आप यहाँ से तशरीफ़ ले जाएँ। अभी यह खिचड़ी पक रही थी कि आश्रम के सामने एक मोटर आकर रुकी। महिलाओं ने सिर उठा उठा कर देखा, गाड़ी में मिस खुर्शीद और विलियम किंग बैठे हुए थे। जुगनू ने मुँह फैलाकर हाथ से इशारा किया, वही लौंडा है। महिलाओं का संपूर्ण समूह चिक के सामने आने के लिए विकल हो गया। मिस खुर्शीद ने मोटर से उतरकर हुड बंद कर दिया और आश्रम के द्वार की ओर चली। महिलाएँ भाग भाग कर अपनी अपनी जगह आ बैठी। मिस खुर्शीद ने कमरे में कदम रखा। किसी ने स्वागत न किया। मिस खुर्शीद ने जुगनू की ओर निसंकोच आँखों से देखकर मुस्कुराते हुए कहा, कहिए बाई जी, रात आपको चोट तो नहीं आई? जुगनू ने बहुतेरी दीदा दिलेर स्त्रियाँ देखी थीं, पर इस ढिटाई ने उसे चकित कर दिया। चोर हाथ में चोरी का माल लिए शाह को ललकार रहा था। जुगनू ने ऐंठ कर कहा, जीना भरा हो तो अब पिटवा दो, सामने ही तो है। खुर्शीद, वह इस वक्त तुमसे अपना अपराध की क्षमा मांगने आए हैं। रात वह नशे में थे। जुगनू ने मिसेस टंडन की ओर देखकर कहा, और आप भी तो कुछ कम नशे में नहीं थी। खुर्शीद ने व्यंग समझकर कहा, मैंने आज तक कभी नहीं पी, मुझ पर झूठा इल्ज़ाम मत लगाओ। जुगनू ने लाठी मारी, शराब से भी बड़ी नशे की चीज़ है कोई, वह नशा उसी का होगा। उन महाशय को पर्दे में क्यों ढक दिया? देवियाँ भी तो उनकी सूरत देखती। मिस खुर्शीद ने शरारत की, सूरत तो उनकी लाख दो लाख में एक है। मिसेस टंडन ने आशंकित होकर कहा, नहीं, उन्हें यहाँ लाने की ज़रूरत नहीं, आश्रम को हम बदनाम नहीं करना चाहते। मिस खुर्शीद ने आग्रह किया, मामले को साफ़ करने के लिए उनका आप लोगों के सामने आना ज़रूरी है। एक तरफा फैसला आप क्यों करती हैं? मिसेस टंडन ने टालने के लिए कहा, यहाँ कोई मुकदमा थोड़े ही पेश है। मिस खुर्शीद, वाह, मेरी इज़्ज़त में बट्टा लगा जा रहा है और आप कहती हैं कोई मुकदमा नहीं है। मिस्टर किंग आएँगे और आपको उनका बयान सुनना होगा। मिसेस टंडन को छोड़कर और सभी महिलाएँ किंग को देखने के लिए उत्सुक थीं, किसी ने विरोध न किया। खुर्शीद ने द्वार पर आकर ऊँची आवाज़ से कहा, तुम जरा यहाँ चले आओ। हुड खुला और मिस लीलावती रेशमी साड़ी पहने मुस्कुराती हुई निकल आईं। आश्रम में सन्नाटा छा गया। देवियाँ विस्मित आँखों से लीलावती को देखने लगीं। जुगनू ने आँखें चमकाकर कहा, उन्हें कहाँ छिपा दिया आपने? खुर्शीद, छूमंतर से उड़ गए, जाकर गाड़ी देख लो। जुगनू लपक कर गाड़ी के पास गई और खूब देखभाल कर मुँह लटकाए हुए लौटी। मिस खुर्शीद ने पूछा, क्या हुआ, मिला कोई? जुगनू, मैं यह तिरिया चरित्र क्या जानूं?
लीलावती को गौर से देखकर, और मर्दों को साड़ी पहनाकर आँखों में धूल झोंक रही हो, यही तो है वह रात वाले साहब। खुर्शीद, खूब पहचानती हो। जुगनू हाँ हाँ क्या अंधी हूँ? मिसेस टंडन, क्या पागलों सी बात करती हो जुगनू, यह तो डॉक्टर लीलावती हैं। जुगनू उंगली चमकाकर, चलिए चलिए लीलावती हैं, साड़ी पहनकर औरत बनते लाज भी नहीं आती, तुम रात को इनके घर नहीं थे? लीलावती ने विनोद भाव से कहा, मैं कब इनकार कर रही हूँ, इस वक्त लीलावती हूँ, रात को विलियम किंग बन जाती हूँ, इसमें बात ही क्या है। देवियों को अब यथार्थ की लालिमा दिखाई दी, चारों तरफ़ कह कहे पड़ने लगे। कोई तालियाँ बजाती थी, कोई डॉक्टर लीलावती की गर्दन से लिपट जाती थी, कोई मिस खुर्शीद की पीठ पर थपकियाँ देती थी। कई मिनट तक हू हक मचता रहा। जुगनू का मुँह उस लालिमा में बिल्कुल जरा सा निकल आया, जबान बंद हो गई। ऐसा चरका उसने कभी न खाया था, इतनी जलील कभी न हुई थी। मिसेस मेहरा ने डांट बताई, अब बोलो दाई, लगी मुँह में कालिक की नहीं? मिसेस बांगड़ा, इसी तरह सबको बदनाम करती है। लीलावती, आप लोग भी तो जो यह कहती है उस पर विश्वास कर लेती हैं। इस हर बोंग में जुगनू को किसी ने आते जाते न देखा। अपने सिर पर यह तूफ़ान उठते देखकर उसे चुपके से सरक जाने में ही अपनी कुशल मालूम हुई। पीछे के द्वार से निकली और गलियों गलियों भागी। मिस खुर्शीद ने कहा, जरा उससे पूछो मेरे पीछे क्यों पड़ गई थी? मिसेस टंडन ने पुकारा, पर जुगनू कहाँ? तलाश होने लगी, जुगनू गायब। उस दिन से शहर में फिर किसी ने जुगनू की सूरत नहीं देखी। आश्रम के इतिहास में यह मामला आज भी उल्लेखनीय है और मनोरंजन का विषय बना हुआ है। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी हुई कहानी laanchhan. दोस्तों, कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।